Hello students, welcome to my history channel. हम ये जो सल्तनत कालीन इतिहास काल की श्रृंखला चला रहे थे उसमें हमने खिलजी वंश तक का इतिहास पढ़ लिया है और हम अब यहाँ से इसके ऊपर कुछ MCQs और PYQs का सत्र रखेंगे और इस सत्र में हमने कुछ ऐसे PYQs डाले हैं जो कि NET के एग्ज़ाम में भी पूछे गए हैं। कुछ प्रश्न हमने UPSC के प्रीलिम्स और कुछ दो प्रश्न हमने UPSC के मेंस के एग्ज़ाम से भी उठाए हैं, उसकी हम चर्चा करेंगे। और ये सत्र हमारा कंटिन्यू रहेगा। अगले सत्र में भी हम इसके ऊपर MCQs और PYQs के ज़रिए पूरा जो खिलजी वंश का जो इतिहास है उसको दोहराने की कोशिश करेंगे और कुछ जो मुख्य तथ्य हमसे एक दो अगर छूट गए होंगे तो उसको भी इसमें सम्मिलित करने की कोशिश की जाएगी। और यदि आपने मेरा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो इसको सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाले समय में और नोटिफिकेशंस मिलते रहें और अपना हम सल्तनतकालीन इतिहास पूर्ण कर सकें। और इससे काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं सभी exams में, कोई भी आप कंपटीशन में जा रहे हो और अगर उसमें इतिहास एक विषय है तो उसमें से सल्तनत काल से बहुत प्रश्न आते हैं। तो ये हमारा आज का पहला प्रश्न है जो कि NET के एग्ज़ाम में पूछा गया था जून 2012 में। उस समय दो पेपर हुआ करते थे इतिहास के, अब तो एक पेपर होता है। तो ये पेपर थ्री है, उसमें से प्रश्न आया है अलाउद्दीन खिलजी के ऊपर कि अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में ये नीचे चार वाक्य दिए हैं, इसमें से कौन सा कथन सही नहीं है। तो हमें ये बताना है कौन सा कथन सही नहीं है। पहला वाक्य बोलता है उसने दीवाने कोही नामक विभाग की स्थापना की थी। दूसरा, जियाउद्दीन बर्नी ने अलाउद्दीन की कर की जो उसकी जो नीति थी, कर जो उसने लगाया था उसकी आलोचना की थी। सी, कोतवाल मलिक फखरुद्दीन उसका वफादार था। और डी, उसके पुत्र कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने अपने आप को खलीफा घोषित कर दिया था। तो हमने अपने पिछले lecture, जो कि हमारा लास्ट lecture हुआ था कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी के बारे में हमने जिसके ऊपर चर्चा की थी, तो उसमें हमने देखा था कि उसने खुद को खलीफा घोषित किया है, वो दिल्ली का प्रथम ऐसा सुल्तान है। तो ये वाक्य यहाँ से सही हो जाता है। इसके बाद जो मलिक फ़खरुद्दीन, जैसे मैंने आपको बताया कि वो गिरगिट की तरह रंग बदलने में बहुत ही माहिर था और जलालुद्दीन खिलजी का वफादार होता है। जब जलालुद्दीन खिलजी का वध कर देता है अलाउद्दीन खिलजी तो ये उसका भी वफादार हो जाता है, तो ये भी सही है। इसके बाद ज़ियाउद्दीन बर्नी ने अलाउद्दीन की जो कर की जो नीति थी उसकी आलोचना नहीं की है। आ, उसने हाँ नहीं उसने उसकी कर की जो नीति थी उसकी बहुत आलोचना की है, क्योंकि उसने बताया कि किस तरह से जो किसान वर्ग है उसको कोई भी इसका फ़ायदा नहीं हो रहा, जबकि अमीर खुसरो इसकी प्रशंसा करता है और बोलता है कि इस नीति की वजह से सभी लोगों को फ़ायदा हुआ। और ज़ियाउद्दीन बर्नी वहीं पे उसका उल्टा बोलता है और बोलता है कि किसान वर्ग को कोई फ़ायदा नहीं था, ये जो नीति थी ये केवल फ़ायदा देती थी सैनिकों को।
और इसने दीवाने कोही नामक विभाग की स्थापना नहीं की है। ये दीवाने कोही नाम की जो जो विभाग है ये आगे चल के मोहम्मद बिन तुगलक के समय में आएगा। और इसने जो विभाग बनाए थे वो थे दीवाने रियासत, दीवाने इंशा, दीवाने रसालत, जिससे कि हमने आपको इसके पहले बताया था जब इसने इसके प्रशासनिक सुधार पढ़े थे। तो हमारा आंसर हो जाएगा ए, क्योंकि इसमें पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। अब ये दूसरा सवाल NET में पूछा गया है दिसंबर 2013 में। ये अलाउद्दीन खिलजी के ऊपर एक सवाल है कि उसके सुधारों के संबंध में इनमें से कौन सा कथन, कौन कौन से कथन सही हैं, उसके ऊपर हमको उसको देखना है। तो पहला कथन है जागीरों में दी गई समस्त राजस्व मुक्त भूमि को जब्त करना। दूसरा है अपनी सेना में दाग और चेहरा को लागू करना, बड़े अमीरों और सेनापतियों की इकता को समाप्त करना और शराब की सार्वजनिक बिक्री पर पाबंदी लगाना। तो हमने जब पढ़ा था तो देखा था कि किस तरह से उसने जब विद्रोह के उन्मूलन किए थे तो उसके चार उपाय निकाले थे, उसने चार उसके उन्मूलन किए थे और उनके चार उपाय निकाले थे, जिसमें से शराब जो थी वो सबसे पहला उपाय था। तो ये वाक्य सही हो जाता है कि शराब की सार्वजनिक बिक्री पर उसने पाबंदी लगा दी थी, क्योंकि ये उसके अनुसार विद्रोह का एक कारण था। उसके बाद बड़े अमीरों और सेनापतियों की इकता को उसने कभी समाप्त नहीं किया। ये कथन गलत है। उसने कभी भी अमीरों और सेनापतियों की इकता को समाप्त नहीं किया। हालांकि उसने जो भूमि अनुदान दिए गए थे, जागीरें जो दी गई थी, जो हमारा पहला वाक्य बोलता है कि जागीरों में दी गई समस्त राजस्व मुक्त भूमि, जो जिनके ऊपर राजस्व नहीं लगता था, उस भूमि को उसने जब्त करके खालसा भूमि में परिवर्तित कर दिया था। और इसी के समय में खालसा भूमि का विस्तार सबसे ज़्यादा होता है। तो ये कथन पहला भी सही हो गया, चौथा भी सही हो गया, तीसरा गलत है। और दूसरा कथन कहता है अपनी सेना में दाग और चेहरा को लागू करना। तो उसने जिस तरह मैंने बताया आपको कि सैनिकों का हुलिया नोट कराता था और घोड़ों पे दाग लगवाता था, ब्रांडिंग होती थी, जिससे कि कोई भी घोड़ा दोबारा प्रस्तुत ना किया जा सके और अच्छी उसकी जगह पे कोई ख़राब नस्ल का घोड़ा ना लेके आया जा सके। तो इसमें एक, दो और चार सही हैं, इसमें हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी, एक, दो और चार। तीसरा प्रश्न है किस किले की घेरेबंदी, अब ये मैंने एमसीक्यू डाला है, किस किले की घेरेबंदी के दौरान जलालुद्दीन ने निम्नलिखित तरीके से उसको टाल दिया। ये कह के टाल दिया कि मैं ऐसे दस किले को मुसलमान के एक बाल से भी ज़्यादा महत्व नहीं देता। तो जब हम इसमें देख रहे हैं, जब उसने पहला अभियान रणथंभौर पे किया था उस समय उसने ये बोला है, जब रणथंभौर को वो किले को भेद नहीं पाया और अहमद चब ने उसको बहुत ज़्यादा जो उसको नसीहत देता रहता था, उसने बोला कि इस किले को हमको जीतना चाहिए, लेकिन उसको लाख उकसाने पे भी वो उस किले को जीतने के लिए आगे नहीं बढ़ता है और जाते जाते वो एक वाक्य बोल के जाता है कि ऐसे दस किले वो मुसलमान के किसी बाल से ज़्यादा महत्व तो नहीं समझता। तो ये उसने रणथंभौर के लिए बोला है। प्रश्न एक MCQ है, निम्नलिखित वाक्यों में से हमें सही का चयन करना है। नीचे दिए चार वाक्य, उसको कोड में हमें समझना है कौन सा सही है। पहला वाक्य है, जलालुद्दीन के समय में लगभग सभी अमीरों को, सभी रईसों, सभी अमीरों को जिन्हें अलाउद्दीन ने सोने का लालच दिया था उन्हें उखाड़ फेंका गया। तो ये कह रहा है कि अलाउद्दीन ने जिस तरह से जलालुद्दीन के समय में जितने अमीर थे उनको जो सोने का लालच दे के अपनी तरफ मिला लिया था, अंत में उनको उखाड़ फेंका गया। दूसरा कहता है, अलाउद्दीन का मानना था कि विद्रोह के विचार को पनाह देने के लिए लोगों के पास पर्याप्त साधन नहीं होना चाहिए। तीसरा वाक्य है, अलाउद्दीन का राजत्व पूर्ण निरंकुशता पर आधारित था। और चौथा, अलाउद्दीन ने बलबन की जासूसों की प्रणाली और राजत्व के सिद्धांत को पुनर्जीवित किया। तो हम देखते हैं कि ये वाक्य कथन एकदम सत्य है कि अलाउद्दीन ने जो बलबन की जो प्रणाली थी जासूसों की, जो बरीद बरीद का उसने जो संगठन किया था, जो एक विभाग बनाया था बरीदों का, उसकी प्रणाली को अलाउद्दीन के समय में चरमोत्कर्ष पे देखा जाता है। और उसका जो राजत्व का सिद्धांत था बलबन का, इसको भी, इसका भी चरम चरमोत्कर्ष जो है वो अलाउद्दीन के समय में हम देखते हैं। तो ये कथन एकदम सत्य है। और अलाउद्दीन का राजत्व पूर्ण निरंकुशता पर आधारित था, ये भी सत्य है, क्योंकि हमने देखा किस तरह से वो उलेमा वर्ग के ऊपर अपनी जो सिद्धांत है राजत्व के, वो उसको किस तरह से उसके ऊपर जाहिर कर रहा है। और हमने देखा कि किस तरह से उसने कथन बोला है कि जो सुल्तान है उसके ऊपर कोई नहीं हो सकता और उसके ऊपर किसी का अधिकार नहीं है, यानी कि सुल्तान जो है वो सर्वे सर्वा है और सर्वोपरि है, और इस तरह से ये पूर्ण निरंकुशता की तरफ चला जाता है। इसके बाद अलाउद्दीन का मानना था कि विद्रोह, जब हमने विद्रोहों का उन्मूलन पढ़ा था, उसके जो उपाय उसने निकाले उसमें उसने बताया था कि जब हम, उसने पहला जो उपाय बोला वो क्या था कि जितने भी ज़मीन है, जितना धन दौलत है जो अनुदान में दिए गए हैं उनको जब्त कर लेना, खालसा भूमि में बदलना। तो उसने बोला कि पर्याप्त साधन ही नहीं होना चाहिए जिससे जो विद्रोह का विचार है वो उसका विचार जो है वो उसको पनाह ले। तो ये भी कथन सत्य है। इसके बाद जलालुद्दीन के समय में जितने अमीर थे जो अलाउद्दीन से जा मिले लालच, सोने के लालच में, उनको अंत में अलाउद्दीन खिलजी जो है उखाड़ फेंकता है। तो इस तरह से चारों कथन सही हैं और हमारा ऑप्शन A B C D सही हो जाता है। अब ये क्वेश्चन NET में दोनों क्वेश्चन आए हुए हैं एक ही साल 2014 में दिसंबर में। और पहला प्रश्न है, जो उत्तराधिकारी थे इल्तुतमिश के, उनको एक गुलाम वंश के जो जितने सुल्तान हैं इल्तुतमिश के बाद, इनको काल क्रमानुसार व्यवस्थित करना है। और इसके बाद वाला जो प्रश्न है वो अलाउद्दीन खिलजी के ऊपर है। तो हम एक एक करके देखते हैं। पहले प्रश्न में रुकनुद्दीन फिरोज, अलाउद्दीन मसूद शाह, मुइजुद्दीन बहराम शाह और नासिरुद्दीन महमूद, इस तरह से ऑप्शन दिए हुए हैं जो। तो हमने जब पढ़ा था तो इल्तुतमिश के बाद हमने देखा था कि किस तरह से इल्तुतमिश रजिया सुल्तान को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त करके जाता है। लेकिन जो शाह तुर्कान होती है उसकी जो पत्नी है इल्तुतमिश की, वो उसका बेटा है रुकनुद्दीन फिरोज शाह, और किस तरह से रुकनुद्दीन फिरोज शाह को षड्यंत्र करके शाह तुर्कान गद्दी पे बिठा देती है। तो इल्तुतमिश के बाद जो पहला सुल्तान बनता है वो है रुकनुद्दीन फिरोज। अब ये रुकनुद्दीन फिरोज हमको दो ऑप्शन में दिया हुआ है, तो इन दोनों में से ही हमारा आंसर निकलेगा। इस तरह से बी और डी गलत हो जाएंगे।
रुकनुद्दीन फिरोज के बाद जब हमने पढ़ा तो देखा था किस तरह से रुकनुद्दीन फिरोज शाह के बाद जो रजिया सुल्तान है वो सुल्तान बनती है, और जब रुकनुद्दीन फिरोज शाह जो है दमन करने जाता है विद्रोहियों का तो रजिया सुल्तान बनती है। अब इसमें रजिया सुल्तान कहीं नहीं है ऑप्शन में, तो हम और आगे बढ़ते हैं, कहानी अपनी आगे बढ़ाते हैं थोड़ी। रजिया सुल्तान को जब अल्तुनिया कैद कर लेता है भटिंडा के किले में, उस समय बहराम शाह सुल्तान बन जाता है। तो रुकनुद्दीन फिरोज शाह के बाद बहराम शाह इस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन सी हो जाएगा। इसके बाद मुइजुद्दीन बहराम शाह के बाद अलाउद्दीन मसूद शाह बनता है और आखिरी में नासिरुद्दीन महमूद बनता है, जिसको हम बोलते हैं दरवेश सुल्तान, जिसके समय में बलबन का काल एकदम चरमोत्कर्ष पे जाता है और बलबन इसका नायब मुमालिकात बन जाता है बीस वर्ष के लिए और उसके बाद सुल्तान बनता है। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है अलाउद्दीन खिलजी कालीन प्रशासन में राजसी खुफिया विभाग, अभी ये यहाँ पे जासूस की ही बात कर रहा है, राजसी खुफिया विभाग का मुखिया क्या कहलाता था? तो जैसे कि मैंने आपको बताया गुप्तचर जो थे उनको बरीद बोलते थे और जो उनका जो मुखिया था उसको बरीद मुमालिक बोला जाता था। तो इसका आंसर हो जाएगा बरीद मुमालिक। बाकी जो इसके ऑप्शन दिए हैं इसको देख लेते हैं एक बार। जो दीवान रियासत है ये वाणिज्य विभाग है। अब जहाँ पे दीवान लग जाएगा दीवान ए, उस तरह से अगर आता है तो वो एक विभाग की बात कर रहा है, और जब ममलिक की बात आ जाएगी, ममालिक लिखा होगा आखिरी में, तो आप समझ लीजिएगा कि वो किसी अधिकारी की बात कर रहा है। तो दीवान रियासत एक वाणिज्य विभाग था, बरीद ममालिक गुप्तचर विभाग का मुखिया है। आरिज ममालिक जो है ये सैन्य विभाग जो दीवान आरिज है, जिसका गठन बलबन ने किया था दीवान आरिज, ये आरिज ममालिक जो है उसका सैन्य विभाग का मुखिया है। और शहनाए मंडी जो है ये बाजार का अधीक्षक है। अलाउद्दीन के समय जो उसने बाजार व्यवस्था संगठित की थी, ये उस बाजार व्यवस्था का अधीक्षक है और ये मुख्यतः अनाज भंडार जो बाजार है उसी से ही संबंधित है। अब ये प्रश्न फिर से NET में आया है 2015 में, तो देख लीजिए किस तरह से NET में लगातार हर साल अलाउद्दीन खिलजी से एक प्रश्न तो आता ही आता है, कभी-कभी दो तीन भी आ जाते हैं, लेकिन एक प्रश्न तो हर साल आता ही है। तो अलाउद्दीन खिलजी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये नीचे दिए चार कथनों में से हमसे पूछा है कि इसमें से कौन सा कथन सही नहीं है। पहला कथन है वह सार्वजनिक बाजार तथा अमीरों के घरों में संपन्न होने वाली प्रायः प्रत्येक घटना के साथ जुड़ा हुआ था। दूसरा, अब हम एक एक करके देखते चलते हैं। सार्वजनिक बाजार तथा अमीरों के घरों में जो भी घटनाएं घट रही हैं उसका पता अलाउद्दीन खिलजी को चल जाया करता था, क्योंकि हमने जब देखा कि किस तरह से उसने बरीद अपने सभी उसने बरीदों को लगा दिया था अमीरों के पीछे, तो अमीर बहुत ही भयभीत रहा करते थे और दरबार में भी एक दूसरे से इशारों से बातें करते थे। तो ये कथन एकदम सत्य है। दूसरा कह रहा है बर्नी के अनुसार सुल्तान ने आज्ञा जारी की कि शाही लोग एक दूसरे के घर नहीं जाएंगे तथा उनके बीच तब तक अंतर विवाह संपन्न नहीं होंगे जब तक सुल्तान से इसके लिए विधिवत अनुमति नहीं प्राप्त हुई हो। तो जिस तरह से हमने जब उसके विद्रोह के उन्मूलन को पढ़ा था तो हमने देखा था कि किस तरह से उसने उन्मूलन में से एक उपाय ये निकाला है कि जो विद्रोह हो रहे हैं वो इसलिए हो रहे हैं क्योंकि अमीर लोग आपस में एक दूसरे के साथ शादी विवाह करके गुट बना लेते हैं और सुल्तान के विरुद्ध शक्तिशाली हो जाते हैं। तो उसने ये एक अधिनियम बना दिया था कि, कि जो भी शाही लोग हैं, जो भी शाही अधिकारी हैं, वो विवाह संबंध स्थापित तब तक नहीं करेंगे जब तक सुल्तान से वो एक अनुमति प्राप्त नहीं कर लेते विधिवत, और इसकी सूचना हमें बर्नी देता है, तो इसलिए ये कथन भी सत्य है।
तीसरा है, उसने स्वयं भी शराब पीना छोड़ दिया। तो जब उसने विद्रोहों का उन्मूलन किया था तो शराबबंदी के ऊपर रोक लगा दी थी और शराब का क्रय विक्रय भी उसने बंद करा दिया है, बहुत कठोरता से इसको लागू किया था और उसने स्वयं भी शराब पीना छोड़ दिया था। चौथा ऑप्शन कहता है सभी समकालीन स्रोतों में पद्मिनी का आख्यान का उल्लेख किया गया है। तो ये यहाँ पे गलत हो जाता है। जब मैंने आपको रानी पद्मिनी के बारे में बताया था, उसके जब उत्तर भारत के अभियान पढ़े थे हमने, चित्तौड़ की बात की थी, तो रानी पद्मिनी का जो उल्लेख है वो किसी भी हमको समकालीन स्रोत में नहीं मिलता, बल्कि उससे दो सौ सैंतीस साल के बाद जो मलिक मोहम्मद जैसी है, जो शेरशाह सूरी के समकालीन है, उसने एक रचना रची है पद्मावत, उसमें उसका हमको प्रथम उल्लेख मिलता है। तो ये हमारा चौथा आंसर, चौथा वाक्य जो है गलत है और यही हमारा उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का। अभी आठवां प्रश्न है हिस्ट्री 2017 जनवरी के पेपर में पूछा गया NET के एग्जाम में। ये कहता है ज़ियाउद्दीन बर्नी उल्लेख करता है कि शराब पर प्रतिबंध के बावजूद नशेड़ी, व्यभिचारी और अय्याश लोग अपने घरों के भीतर भट्टियां बनाकर शराब तैयार करते थे, उसे पीते थे और गुप्त रूप से ऊंचे दामों में बेचा भी करते थे। ये उपरोक्त कथन बर्नी किस सुल्तान का जिक्र कर रहा है जिसने अपने राज्य में शराब पीने और उसे बेचने पर पाबंदी लगाई थी? तो हमने देखा कि शराब पीने और बेचने पर पाबंदी अलाउद्दीन खिलजी ने भी लगाई है, आगे चल के मुबारक शाह खिलजी भी लगाता है और बलबन ने भी लगाई है। लेकिन ये जो बात कर रहा है बर्नी, वो कर रहा है अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने इस तरह से उस पर रोक लगा दी थी कि अब राजधानी में शराब दूर दूर तक नहीं मिलती थी। लेकिन वो ये भी बात करता है कि किस तरह से अवैध शराब बनना घर घर में शुरू हो गई थी। तो बर्नी इस बात की हमें सूचना दे रहा है कि क्योंकि राजधानी में तो उसको उसने क्रय विक्रय पर रोक तो लगा दी है, लेकिन घर घर में शराब अब बनना शुरू हो गई है और उसको गुप्त रूप से ऊंचे दामों में बेचा भी जाने लगा है। अब ये सेम उसी साल 2017 में जनवरी में दो प्रश्न और आए हैं इसी आ, हमारे इसी विषय के ऊपर। तो नवा प्रश्न है, अपनी लगभग 40 वर्षों की खानी और बादशाहियत के दौरान उसने कभी बाजार के लोगों, निम्न तबके के लोगों, संगीतकारों और विदूषकों से बातचीत नहीं की। यह कथन ज़ियाउद्दीन बर्नी ने निम्नलिखित किस सुल्तान के संदर्भ में कहा है? नासिरुद्दीन महमूद, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक। तो नासिरुद्दीन महमूद तो हमने जिस तरह से पढ़ा था कि दरवेश सुल्तान है, कुरान की प्रतिलिपियाँ बनाकर अपना गुजारा करता है और जो राजकीय धन है उससे एक पैसा भी नहीं लेता। जब हम बात बलबन की करें, अब ये चालीस वर्षों की बात कर रहा है, तो बलबन का जो शासनकाल है वो कुल बीस वर्ष का उसने शासन किया है सुल्तान की तरह, और बीस वर्ष का उसने शासन जो किया है, एक तरह से उसको शासन ही बोला गया है इतिहास में, वो उसने अमीर की तरह मतलब नायब मुमालिकत की तरह किया है। तो चालीस वर्ष का जो शासनकाल है वो इतना लंबा शासनकाल इसी सुल्तान का है, इनमें जो दिए हैं चार ऑप्शन। और नासिरुद्दीन महमूद का शासनकाल बीस साल है, लेकिन उसका केवल बीस साल का शासन है। बलबन का बीस साल का खुद का सुल्तान की तरह है और बीस साल नायब मुमालिकत की तरह है। और क्योंकि जब मैंने उसका राजत्व का सिद्धांत आपको बताया था तो बताया था कि किस तरह से वो ऊंची जात के ऊपर ज़्यादा तवज्जो दिया करता है और निचली जात को देख के उसका एक कथन भी है बहुत प्रसिद्ध कि जब भी मैं किसी नीची जात के व्यक्ति को देखता हूँ तो मेरी आंखें क्रोध से जलने लगती हैं और मेरा हाथ जो है वो अपने आप तलवार पर जा पड़ता है। तो ये बात बलबन की हो रही है और वो निचले तबकों से, लोगों से, और संगीतकार, उसने संगीत पे निषेध लगा दिया था अपने दरबार में, तो ये बलबन की बात है।
इसके अलावा दसवां प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस शहर का नाम अलाउद्दीन खिलजी ने अपने बेटे खिज्र खां के नाम पर खिजराबाद रखा? तो मैंने आपको बताया था कि खिजराबाद, जलालाबाद जब हमने बात की थी उसके उत्तर भारत अभियान की, तो चित्तौड़ को जब उसने विजित कर लिया तो वहाँ का नाम उसने बदल के खिजराबाद रख दिया और खिज्र खां को वहाँ का गवर्नर नियुक्त कर दिया था। तो ये हमारे NET के जिस तरह से हम देख रहे हैं हर एक साल दो तीन चार पाँच प्रश्न आते ही आते हैं। जितना हमने अभी तक पढ़ा है, अभी तक मैंने केवल उतने ही प्रश्न डाले हैं अलाउद्दीन खिलजी तक। यदि हम जब सल्तनत पूरा कर लेंगे तो हम देखेंगे कि सल्तनत काल से NET में हर साल कम से कम आठ से दस सवाल आते ही आते हैं। तो ये चार सवाल हमने लिए हैं जो हमने अभी तक खिलजी वंश किया है वहाँ तक के लिए। और इससे पहले जब हमने MCQs की क्लास की थी, जो हमने स्लेव डायनेस्टी कंप्लीट की थी, गुलाम वंश किया था, तो उसमें भी हमने देखा था कि हर साल एक दो एक दो सवाल गुलाम वंश से आ रहे हैं। तो इस तरह से हर एक साल एक दो सवाल जो है वो खिलजी वंश से भी पूछे जाते हैं, उसकी बाजार व्यवस्था से पूछे जाते हैं, उसके अभियानों से पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं कुछ यूपीएससी के सवाल ले लेते हैं। यूपीएससी 2002 में प्रीलिम्स में एक ये सवाल आया है, इसी खिलजी वंश से इसका संबंध है। इतिहासकार बर्नी के बारे में है। इतिहासकार बर्नी ने दिल्ली सल्तनत के तहत भारत में राज्य को वास्तव में इस्लामी मानने से इनकार कर दिया, क्योंकि मतलब ये कह रहा है कि बर्नी ने ऐसा क्या कारण था कि भारत में जो तुर्की साम्राज्य जो स्थापित हुआ है उसको इस्लामिक नहीं माना। तो पहला ऑप्शन है अधिकतर जनता इस्लाम को मानने वाली नहीं थी। ये बात सही है कि अधिकतर जनता इस्लाम को मानने वाली नहीं थी, हिंदू ज़्यादा थे, परंतु ये इसका कारण नहीं है कि इसको ये इस्लामिक ना माने। दूसरा बोलता है मुस्लिम धर्मशास्त्रियों की अक्सर अवहेलना की जाती थी। ऐसा तो कभी हुआ नहीं कि मुस्लिम धर्मशास्त्रियों की अवहेलना की गई है। जैसे हमने देखा इल्तुतमिश उलेमाओं का काफ़ी सम्मान किया करता था, और जब हम अलाउद्दीन खिलजी का भी पढ़ते हैं तो ज़रूर उसने धर्म को इतना तवज्जो नहीं दिया, लेकिन वो जितने भी संत, सूफी संत हैं, इन सबका ये भी सम्मान किया करता था। उसके जैसे दरबार में मुगीसुद्दीन था काजी, जिससे वो वार्तालाप किया करता था, और उसके ऊपर उसका काफ़ी प्रभाव भी था, और उसी के प्रभाव में उसने आके शराब छोड़ी थी। तो ये वाक्य गलत हो जाता है। इसके बाद सुल्तानों ने अपने स्वयं के नियम बनाकर मुस्लिम कानून को पूरक किया। ये ऑप्शन एकदम सही है, क्योंकि सुल्तानों ने खुद के नियम बनाए। जैसे हमने देखा कि अलाउद्दीन खिलजी ने शरीयत के नियमों के ऊपर, जो राज्य के नियम हैं उनको शरीयत के नियमों से ऊपर माना है, और अपने बहुत सारे ऐसे नियम उसने बनाए हैं जो शरीयत जिनकी इजाज़त नहीं देता है। लेकिन जैसा कि वो बोलता है कि मैं राज्य के लिए वही करता हूँ जो मुझे ठीक लगता है, और मुझे नहीं पता कि शरीयत इसकी इजाज़त देगा या नहीं देगा, और मुझे ये भी नहीं पता कि क़यामत के दिन खुदा मुझसे कैसा व्यवहार करेगा, लेकिन मैं वही करता हूँ जो मुझे लगता है कि राज्य के लिए उचित है और हितकर है। तो ये इसका सही ऑप्शन है और ये इसका आंसर हो जाएगा। आखिरी ऑप्शन कहता है गैर मुस्लिमों को धार्मिक स्वतंत्रता थी। ये कुछ हद तक सही है, बहुत ज़्यादा सही नहीं है। जैसे हम देखते हैं कि जलालुद्दीन खिलजी के समय में धार्मिक स्वतंत्रता थी और अलाउद्दीन खिलजी के समय में भी थोड़ी बहुत स्वतंत्रता है, लेकिन जब हम आगे बढ़ेंगे सल्तनत को थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे, अपना शासन को आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे फिरोज शाह तुगलक और सिकंदर लोदी का जब समय आएगा उस समय हम देखेंगे धार्मिक स्वतंत्रता एकदम समाप्त हो चुकी है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ये वाला ऑप्शन सी, सुल्तानों ने अपने स्वयं के नियम बनाकर मुस्लिम कानून को पूरक बनाया।
अब यहाँ पे हम एक मेंस का प्रश्न ले लेते हैं। 2017 में पूछा गया है, बलबन की लौह और रक्त की नीति की समीक्षा करने के लिए हमसे कहा गया है। तो मैंने जब आपको पढ़ाया था और बताया था कि किस तरह से बलबन अपने जो विरोधी हैं जितने, उनका किस तरह से वो दमन कर रहा है और दमन करने के लिए वो किस तरह से कठोरता कठोरता को अपना रहा है, मतलब कहीं से भी वो निर्मम नहीं है, बहुत कठोर है। जिस तरह से उसने तुर्कन चालिया का अंत किया, जिस तरह से उसने अपने जो जो उसके नीचे जितने अमीर थे उनके ऊपर जिस तरह से उसने बहुत सारे न्याय की आड़ के ऊपर उनका मृत्युदंड उनको दिया, जैसे बदायूं का इख्तदार था मलिक बकबक, मलिक बकबक को कोड़ों की सज़ा पड़वाई, वो भी जनता के सामने। तो इस तरह से उसकी जो नीतियाँ थी उसकी समीक्षा के लिए बोल रहा है। और आपका उत्तर जो है वो इस तरह से ही फ्रेम हो सकता है कि लौह रक्त की जो नीति है, यानी कि ये बोल रहा है कि ये जो नीति है बहुत ही कठोर है और इसने तलवार के दम पे ही शासन को कायम किया। तो जिस तरह से हमने देखा कि वो नासिरुद्दीन महमूद की हत्या का उसके ऊपर आरोप है, राजत्व का सिद्धांत वो देता है और किस तरह से वो कठोरता को अपनाता है जिससे जो दिल्ली सल्तनत है उसके विघटन को उससे बचाना भी है और अपना जो राज्य गद्दी पे बैठ गया है उसको उसको वैध भी सिद्ध करना है। तो इस तरह से जब वो नीतियाँ अपनाता है तो किस तरह से वो कठोरता का नियम अपना रहा है और लौह रक्त की नीति मतलब किस तरह से उनको वो हत्याएं कर रहा है। जब हमने देखा था कि उसने अपने भाई की भी हत्या कर दी जो कि बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो रहा था, उसको विष दे के उसकी भी हत्या कर देता है। तो ये उसका लौह रक्त की नीति के ऊपर समीक्षा है। एक तरह से हमने मोटा मोटा पढ़ा है अपना बलबन का, जब हमने चहलगानी का दमन पढ़ा था उस समय भी हमने इसको देखा था। और इसके अलावा जब उसने किस तरह से अमीरों को सजाएं दी हैं वो हमने देखा था। मंगोलों के विरुद्ध हालांकि उसकी जो ये नीति है ये कहीं ना कहीं थोड़ी सी परिवर्तित हो जाती है और वो वहाँ पे जाके मंगोलों से संधि करने की कोशिश करता है क्योंकि अभी सल्तनत इतनी मजबूत नहीं हुई है। और ये लौह रक्त की नीति जो आंतरिक मामले हैं उनमें ही अपनाता है, जो बाहर से जो हमले हो रहे हैं, मतलब जो मंगोल जो आक्रमण कर रहे हैं उनमें वो इस नीति को थोड़ा सा परिवर्तित करता है। तो इसकी जो नीति है ये मुख्यतः जो है वो आंतरिक मामलों में ही ज़्यादा उपयोगी है और आंतरिक मामले में भी जो विद्रोह हो रहे हैं उनका दमन करने के लिए इसने इसको अपनाया हुआ है। और इसने इस नीति को इसलिए भी अपनाया है कि ये अभी तक जो सुल्तान थे उनकी जो गरिमा थी उनको ये बनाना चाहता है और इससे ये जनता के सामने ये भी प्रतिपादित करना चाहता है कि सुल्तान जो है वो सबसे ज़्यादा मजबूत है और उसके ऊपर कोई नहीं है। और इस तरह से वो आतंक का एक माहौल पैदा कर रहा है जी कि जो जितने भी अमीर हैं वो उसके सामने कोई प्रश्न ना उठा सकें। जैसा कि हमने एक जब पढ़ा था तो एक वाक्य पढ़ा था इसामी का कि जिस समय वो सिंहासन रूढ़ होता है तो सभी अधिकारियों की कमर टूट जाती है और कोई भी उससे बिना वाद विवाद के ही उसके अधीन हो जाता है। तो वो सबको अपने अधीन कर रहा है इसलिए और इतनी कठोर नीति का अनुसरण कर रहा है। तो ये इसका समीक्षा है पूरी पूरी। यदि आप उसको जब मैं उत्तर किस तरह से लिखा जाता है, किस तरह से फ्रेम किया जाता है उसकी बात करूंगा तो आपको बताऊंगा इसको किस तरह से हमको अच्छे से लिखना चाहिए। यदि हम इसमें इतिहासकारों के नाम डाल सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन यदि हमको इतिहासकारों के नाम नहीं भी याद रहते हैं, मान लीजिए आपको जैसे मैंने के एस लाल के बारे में बताया या त्रिपाठी या के निज़ामी के बारे में बताया, लेकिन आपको ये याद नहीं कि किसने क्या कहा, लेकिन आपको ये तो याद रहेगा कि क्या कहा गया है। तो आप उस इतिहासकार का नाम अगर ना भी डालें और आप अगर केवल इतना बोलें कि आधुनिक इतिहासकारों में से ऐसा कहा गया है, तो वो भी उसका एक प्रभाव पड़ता है। जब जो एग्जामिनर कॉपी चेक कर रहा है उसको लगता है कि हाँ आपने इसका बहुत गहन अध्ययन किया है और आपको पता है कि इस इतिहास में ये जो घटना घटी है इसको किस इतिहासकार ने किस दृष्टि से दर्शाया हुआ है। अब ये अगला प्रश्न हम ले लेते हैं और यूपीएससी के मेंस में एग्जाम में दो बार प्रश्न आ चुका है, 2019 में भी आया पूछा गया है और 2011 में भी पूछा गया है, और एक बार और ये प्रश्न पूछा गया है, थोड़ी सी इसकी भाषा विपरीत थी। अब ये प्रश्न कुछ इस तरह है, अलाउद्दीन खिलजी के आर्थिक उपायों का उद्देश्य अधिक से अधिक राजनीतिक नियंत्रण करना था, इस पर चर्चा करें। और इसके अलावा यही प्रश्न इसी विषय के ऊपर एक बार ये पूछा गया था कि अलाउद्दीन खिलजी के जो आर्थिक उपाय थे वो उसके साम्राज्यवाद नीति के लिए किस तरह से उपयोगी साबित हुए, इसके ऊपर चर्चा करें। तो ये जैसे मैंने आपको बताया था कि अलाउद्दीन खिलजी के जितने भी बाजार अधिनियम हैं और उसके जो जितने भी मूल नियंत्रण हैं वो और आर्थिक जितने उसके सुधार हैं वो किस तरह से बहुत ज़्यादा चर्चा का विषय बने हुए हैं यूपीएससी के लिए। जैसा कि अभी हम देख रहे हैं किसानों के ऊपर बहुत ज़्यादा आंदोलन भी चल रहा है एमएसपी को लेके, तो इस तरह के जो विषय होते हैं जो समकालीन हो जाते हैं उसके ऊपर यूपीएससी सवाल निकाल ही लाता है इतिहास में कहीं ना कहीं से। तो ये इसकी जब हम समीक्षा करते हैं तो हम देखते हैं कि जितने भी इतिहासकार हुए हैं, जैसे के एस लाल हैं, के एस लाल साहब ने इसके लिए बोला है कि इसके जो ये उपाय थे ये अस्थायी थे और इसके ये उपाय राजनीति से ही प्रेरित थे और उसने राज्य की जो आर्थिक स्थिति है उसको संपन्न बनाने में सफलता पाई और साम्राज्य विस्तार के लिए पर्याप्त साधन भी प्राप्त किए। तो जो हमारा दूसरा सवाल था कि किस तरह साम्राज्यवाद नीति के लिए ये उपयोगी हुए, तो जैसे भूमि की पैमाइश है और स्थानीय विशेषाधिकार युक्त वर्गों के उत्पीड़न को कम करना और गांव के जो पटवारी हैं उनकी खाता बहियों की सहायता से जो स्थानीय राजस्व कर्मचारी हैं उनके खातों का हिसाब किताब की जांच पड़ताल कराना, ये सब अलाउद्दीन से अपनाए कुछ ऐसे मानक थे जो आदर्श साबित होते हैं आगे चल के शेरशाह सूरी और अकबर के शासनकाल में भी। और मूल नियंत्रण योजना जो है इसके रचनात्मक परिणामों को हालांकि के एस लाल जी नहीं मानते, वो ऐसा मानते हैं कि ये केवल सैन्य सुधार के लिए, मतलब सैनिक और अमीर वर्ग को इससे फ़ायदा मिला और जितने भी हमारे शिल्पकार और किसान थे उसको इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। लेकिन जो के एस लाल साहब हैं वो इसको ये भी मानते हैं कि इसके जो मूल नियंत्रण थे वो राजनीति से प्रेरित थे और उसका स्पष्ट उद्देश्य केवल जनता को दरिद्र बनाना था, जिससे कोई विद्रोह शब्द उनके होंठों तक निकल ना सके। तो जैसा कि हमने देखा था जब उसने विद्रोह का उन्मूलन किया है तो चार उपाय जो उसने निकाले हैं उसमें से एक निकाला है अधिक धन होना। अमीरों के पास जो अधिक धन है वो एक कारण है विद्रोह का।
तो ये इसके जो किस तरह से नियंत्रण कर रहा है उसके ऊपर, ये उसके जो आर्थिक उद्देश्य जो थे वो किस तरह से नियंत्रण कर रहा है, ये उसके राजनीतिक में ही, उसकी राजनीति में ही निहित है। और जब हमने चर्चा की थी तो बताया था कि बर्नी किस तरह से उसके बाकी चीज़ों में तो जो सुधार है उनकी बहुत आलोचना करता है, लेकिन जो उसके राजस्व बाजार के जो नियम की कठोरता है उनको लागू करने में जो कर्मचारियों की कठोरता है उसका वो किस तरह से आनंदपूर्वक उसका बखान करता है और कहता है कि काला बाजारी और मुनाफाखोरी करने वाले हिंदू अपने पापों के लिए दंडनीय हैं। अब ये हिंदू बोल रहा है, बर्नी इसको थोड़ा सा एक धार्मिक झुकाव दे रहा है, लेकिन देखा जाए तो जो इतिहासकार हैं, आधुनिक इतिहासकार, चाहे के निज़ामी ले लो आप, चाहे के एस लाल, उन्होंने यही बोला है कि जो इसके जितने भी ये उपाय थे ये धर्म से प्रेरित नहीं थे, ये क्योंकि धर्मांध नहीं है। जब हमने जिस तरह से इसका चरित्र चित्रण देखा था तो देखा है किस तरह से शरीयत के नियमों के ऊपर जो राज्य के नियम है उसको ये आधारित कर रहा है, राज्य के नियमों को ऊपर मान रहा है, शरीयत के नियमों को नीचे मान रहा है। तो इसको हम बोल सकते हैं कि धर्मांध नहीं था। हालांकि जैसे हमने देखा कि ये नमाज़ पढ़ने भी नहीं जाता है और सच्चा मुसलमान तो है, परंतु ये ऐसा पहला सुल्तान है जिसने जुम्मे की नमाज़ के लिए भी जो नहीं गया मस्जिद में। तो ये धर्मांध नहीं है और इसके जितने भी ये जो उद्देश्य थे ये धर्म से प्रेरित नहीं थे। हालांकि हिंदुओं का उत्पीड़न हुआ ज़्यादा से ज़्यादा, उसका कारण के एस लाल साहब ये बताते हैं कि क्योंकि अधिकतर जो जनता थी, जो खुद मुकद्दम, जो ग्रामीण के जो मुखिया थे, जो बिचौलिए थे, वो अधिकतर हिंदू थे। तो इसकी जो व्यवस्था थी और इस व्यवस्था के तहत किस तरह से हमने देखा कि जितने भी बिचौलिए हैं उनको किस तरह से आघात किया है इसने, उनकी शक्तियों को नष्ट किया है और उनके ऊपर एक तरह से करारा प्रहार किया है और उनको हटाने की कोशिश की है और सल्तनत का सीधा सीधा रिश्ता जोड़ा है किसानों से और जो बिचौलिया वर्ग है उसको एकदम हटा दिया है। तो जाहिर सी बात है जब ज़्यादा से ज़्यादा अधिकतर जनता जो है वो हिंदू है, जो कि गांव की मुखिया है, तो हिंदुओं के ऊपर प्रभाव पड़ेगा। लेकिन इसका जो पूरा नियंत्रण है ये राजनीति को सुदृढ़ करना है और किस तरह से अपने साम्राज्य को विस्तार करना है, क्योंकि इसके पास एक प्रबल सेना है, बड़ी दक्ष सेना है, चार लाख पचहत्तर हज़ार की इसकी सेना है और इस सेना के रखरखाव के लिए इसको ये बाजार नियंत्रण लागू करना पड़ा, क्योंकि जो राजस्व आता था उसका इसने बढ़ा के उसको पचास प्रतिशत भी कर दिया, लेकिन उससे भी सेना की आपूर्ति नहीं होती थी। तो अब अगर ये वेतन कम कर देता तो सेना दरिद्र हो जाती और इसकी जो साम्राज्यवाद नीति है, जो हमने इसके राजत्व के सिद्धांत देखे, उसके अनुसार ये अनुसरण नहीं कर पाता। तो इसलिए इसने बाजार में नियंत्रण करना शुरू किया और नियंत्रित मूल्य पे बाजार का गठन किया और इसलिए इसके राजनीतिक नियंत्रण का कारण था, क्योंकि किस तरह से ये उत्तर भारत की राजनीति को सुदृढ़ कर रहा है और बड़ी और दक्ष सेना रख के मंगोलों के जो आक्रमण हुए इसके समय उनसे भी ये निपटने की कोशिश कर रहा है। तो ये तो ये हमारा जो है पूरा मोटा मोटा एक चर्चा है और ये हमारे इतिहासकार हैं, अगर हम इसको कोट कर सकते हैं परीक्षा में तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं हमें नाम याद रहते हैं तो हम उनके ऐसे नाम लिख सकते हैं कि इतिहासकारों का ऐसा मत है, आधुनिक इतिहासकारों का ऐसा मत है, और जो समकालीन इतिहासकार थे जैसे बर्नी की मैंने बात की तो उनका ये मत है। अगर हम ये डालते हैं एग्जाम में तो इसका बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ता है।
अब एक मैंने MCQ बनाए हैं, एक दो क्वेश्चंस, उसको देख लेते हैं। हाथियों और संपत्ति का प्रचुर परिणाम में मिलना अनेक झगड़ों का कारण बन जाता है, ये एक वाक्य है। ये किसने जलालुद्दीन को ऐसी सलाह दी थी? तो जब हमने देखा था कि अलाउद्दीन खिलजी देवगिरी के अभियान से लौट के आता है और प्रचुर मात्रा में धन और संपत्ति और हाथी, हीरे मोती सब लेके आता है, उस समय जलालुद्दीन खिलजी को अहमद चाप, जो उसका भांजा है, जो उसको बहुत ज़्यादा नसीहतें दिया करता है हर जगह, हमने देखा जब रणथंभौर में भी आक्रमण करने गया तो उसको ये नसीहत दे रहा था, तो अहमद चाप इसको ये नसीहत देता है कि हाथी और संपत्ति का प्रचुर मात्रा में मिलना जो है वो झगड़ों का कारण बन सकता है अनेक, और हमको जाके तुरंत अलाउद्दीन खिलजी को जो है वो गिरफ्तार कर लेना चाहिए और उसके खिलाफ अभियान कर देना चाहिए, क्योंकि उसने बिना हमारी इजाज़त, बिना सुल्तान की इजाज़त और सुल्तान को धोखे में रख के ये देवगिरी का अभियान किया है और इतनी सारी धन संपदा लूटी है। तो ये अलाउद्दीन के लिए कहा गया है और ये अहमद चब ने बोला है। इसी के साथ एक घटना थी जिसका मैंने वर्णन किया था कि मलिक फ़खरुद्दीन उसी समय एक वाक्य बोलता है कि मोजे तब तक नहीं उतारने चाहिए जब तक पानी ना दिखाई दे। तो ये थोड़ा सा एक महत्वपूर्ण घटना है। अब हमें सम्मिलित करना है, इधर दिए चार शब्द हैं, मसाहत, कारवानी, गुमाश्ता और जवाबित। इधर दिया है प्रतिनिधि, अधिनियम, भूमि मापने की प्रणाली और अनाज। तो जब मैंने पढ़ाया था तो मसाहत प्रणाली के बारे में आपको पढ़ाया था कि जब भूमि की पैमाइश कराता है अलाउद्दीन खिलजी भू राजस्व सुधार में, तो मसाहत प्रणाली जो है वो भूमि मापने की प्रणाली है जिसमें वो बिस्वा का इस्तेमाल करेगा। बिस्वा जो है वो एक बीघा का बीसवां हिस्सा है और ये बिस्वा के आधार पे ही कर निश्चित किया जाता है। तो ये भूमि मापने की प्रणाली हो गई। इस तरह से ए के नीचे आ जाएगा थ्री। और इसके बाद है कारवानी। कारवानी जो है ये अनाज व्यापारी है, बी के नीचे चार आ जाएगा। गुमाश्ता मैंने बताया था प्रतिनिधि है, एजेंट है, ये एजेंट है। और जवाबित जो है वो वो अधिनियम है जिसके अनुसार उसने जो बाज़ार है उसमें मूल्य नियंत्रण किया और उस मूल्य को सुनिश्चित करके एक ही उसके मूल्य को आधारित किया और उसको बढ़ना और घटना जो है वो नहीं बढ़ने और घटने नहीं दिया गया। तो इस तरह से बी डी के नीचे आ जाएगा दो, तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा लास्ट वाला। ये हमारे आज के MCQs और PYQs थे और इस तरह से हमने अलाउद्दीन खिलजी और जितना भी खिलजी वंश है उसको रिवाइज़ करने की कोशिश की है। और हमने देखा कि किस तरह से हर साल किसी ना किसी एग्ज़ाम में, अभी मैंने केवल NET और UPSC के प्रश्न उठाए हैं। अब मैं कोशिश करूंगा कि स्टेट लेवल के जो पीसीएस हैं उनमें से भी प्रश्न लेके आऊँ और कुछ और बेहतर MCQs डालूंगा जिससे हम पूरा खिलजी वंश को एक रिवाइज़ कर लें। अभी मैंने ये MCQs केवल और PYQs जो हैं वो इसलिए डाले हैं कि आपको मोटा मोटा एक आइडिया लग जाए कि किस तरह के प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। अब मैं इस तरह के MCQs डालूंगा जिससे पूरा का पूरा अभी तक का हमने जितना भी अध्ययन किया है गुलाम वंश से लेके खिलजी वंश के अंत तक वो पूरा उसमें कवर हो जाए। तो यदि आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो इसको सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको अगले MCQs और PYQs का जो मैं सत्र रखूँगा उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तब तक के लिए धन्यवाद।